Hello friends, good morning all of you, welcome to online study zone. आज है पंद्रह October दो हज़ार अट्ठारह और हम लोग पंद्रह October के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आप इस वीडियो को कंप्लीटली एंड तक देखिए और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको पीडीएफ का लिंक दे दूंगा, आप वहां से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बगल में नोटिफिकेशन बेल को ध्यान से ऑन रखिएगा ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कल के जो मैंने क्यूज में पूछा था क्वेश्चन, उसके राइट आंसर का। तो देखिए क्वेश्चन किस प्रकार का था कि हाल ही में इसरो ने कार्टोसेट टू, ठीक है, दूरसंवेदी उपग्रह को प्रक्षेपित किया है, तो इस इसरो का कौन सा उपग्रह था? तो ये देखिए इसरो का सौवां उपग्रह था, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कार्टोसेट जो टू था वो इसरो ने लॉन्च किया है और ये दूर संवेदी उपग्रह है, इसको ध्यान रखिएगा। और ये इसरो का सौवां जो कि इसरो का सौवां उपग्रह है, ठीक है। अब ये पूछा जाता है कि ये किस उपग्रह से लॉन्च किया गया, तो P S L V thirty nine के द्वारा ये लॉन्च किया गया। और ये देखिए एक और इससे प्रश्न बनता है कि ये जो उपग्रह लॉन्च हुआ, लॉन्चिंग के बाद सबसे पहले किस राज्य को किस राज्य का जो चित्र भेजा था? तो देखिए मध्य प्रदेश यानी कि एमपी का सबसे पहले ये चित्र को भेजा था, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस पे। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके लिए इस प्रकार है कि विश्व बैंक ने विश्व विकास रिपोर्ट दो हज़ार उन्नीस के हिस्से के रूप में मानव पूंजी सूचकांक, ठीक है, मानव पूंजी सूचकांक जारी किया है। इस इंडेक्स में भारत का रैंक क्या है? तो इस इंडेक्स में भारत का जो रैंक मिला है वो आपका एक सौ पंद्रहवां रैंक मिला है, यानी कि एक सौ पंद्रह रैंक पर ये मिला है, ठीक है। अब बात करते हैं कि ये आखिर है क्या, ठीक है। मानव पूंजी जो सूचकांक यानी कि ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स, ठीक है, ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स यानी कि मानव पूंजी सूचकांक में इस यानी कि ये रैंक कैसे बनता है? तो देखिए इसमें क्या होता है कि बच्चों के जीवित रहने की जो संभावना होती है, स्वास्थ्य रह यानी कि उनके स्वास्थ्य और शिक्षा जैसे सभी चीज़ों पर ध्यान दिया जाता है और पैमाने पर किया जाता है, ठीक है। ये देखिए एक सौ सत्तावन देशों की आकलन किया गया था, यानी कि ये जो रिपोर्ट थी टोटल इसमें एक सौ सत्तावन देशों को शामिल किया गया था। और इसमें शीर्ष स्थान किस देश को मिला है? तो सिंगापुर सबसे पहले है, दूसरे स्थान पर दक्षिण कोरिया है और तीसरे स्थान पर जापान है। और भारत में इसमें कौन सा स्थान है? तो एक सौ पंद्रहवां भारत को स्थान मिला है। तो ये पहला क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गई, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न में। देखिए आज का दूसरा जो प्रश्न है इस प्रकार है कि प्रधान सॉरी राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने केंद्रीय सूचना आयोग के तेरहवें वार्षिक सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ पर किया? तो देखिए तेरहवें जो वार्षिक सम्मेलन हुआ ये कहाँ पर किया गया? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ये नई दिल्ली में किया गया, ठीक है। यानी कि जो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद है इन्होंने केंद्रीय सूचना आयोग जो था इसका जो तेरहवां वार्षिक सम्मेलन हुआ वो नई दिल्ली में संपन्न हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। देखिए अगला जो प्रश्न है इस प्रकार है कि टीम इंडिया के पूर्व जो कैप्टन थे अनिल कुंबले, ने किस कंपनी के साथ मिलकर एक पावर बैट, ठीक है, पावर बैट को लॉन्च किया है जो कि बहुत ही ज़्यादा हल्का है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी माइक्रोसॉफ्ट, यानी कि जो अनिल कुंबले हैं वो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के साथ मिलकर एक ऐसा बैट बनाया यानी कि जिसका नाम रखा है पावर बैट, वो जो बहुत ही हल्का है। ठीक है, देखिए अब बात करते हैं कि इस कंपनी के बारे में। देखिए कंपनी ने कहा कि इस बैट में एक चीफ लगा हुआ है, यानी कि जो बैट है पावर बैट, इसमें एक चीफ लगा हुआ है जो कि यह बताता है कि क्रिकेटर जो किस प्रकार का खेल रहा है। ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग माइक्रोसॉफ्ट के बारे में। देखिए माइक्रोसॉफ्ट जो कि आपको पता है वो अमेरिकी की एक कंपनी है। इसकी स्थापना कब हुई थी? ये चार अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी को, इस पचहत्तर को इसकी स्थापना की गई थी, यानी कि उन्नीस सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना की गई थी चार अप्रैल को। इसके संस्थापक कौन थे? तो बिल गेट्स और पॉल एलन जो थे इसके संस्थापक थे। अब बात करते हैं इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो इसका जो मुख्यालय है वो रेडमंड वाशिंगटन यू एस ए में इसका मुख्यालय स्थित है। ये आपको इतना चीज़ें ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों, इसका पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन जो होता है आपका टाइटल के नीचे जो लिखा इस तरह का दिखेगा फिगर, उस पर क्लिक करने के बाद आपको डिस्क्रिप्शन खुल जाता है। ठीक है, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बगल में नोटिफिकेशन बेल को ध्यान से ऑन रखिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आज के अगले प्रश्न पे। देखिए चौथा जो प्रश्न इस प्रकार है कि अब्दुल रहमान, ठीक है, अब्दुल रहमान ने हाल ही में अपनी सेवानिवृत्ति की घोषणा की है, वह किस खेल से संबंधित हैं? जो अब्दुल रहमान है वो किस खेल से संबंध रखते हैं जो कि वो इन्होंने सेवानिवृत्ति की घोषणा की है? तो देखिए ये एक प्रकार के क्रिकेटर हैं, यानी कि वो क्रिकेट से संबंध रखते हैं। ठीक है, और ये पाकिस्तान के खिलाड़ी हैं। जो अब्दुल रहमान है वो पाकिस्तान के खिलाड़ी है, जो कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। ठीक है, और इन्होंने घोषणा की है कि अंतर्राष्ट्रीय यानी कि इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से सेवानिवृत्ति की घोषणा की है। यहाँ तक आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। देखिए जो पांचवा प्रश्न इस प्रकार है कि किस राज्य की सरकार ने अगले तीन वर्षों तक पर्यावरण, संस्कृति और शिक्षा जैसे विभिन्न क्षेत्रों में सहयोग के लिए मॉस्को सरकार, ध्यान रखना कि मॉस्को सरकार के साथ ट्विन सिटी यानी कि ट्वाइन सिटी समझौते पर हस्ताक्षर किया। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, दिल्ली की जो सरकार है इन्होंने मॉस्को सरकार यानी कि रूस, ठीक है, मॉस्को रूस की जो राजधानी है, तो रूस के सरकार के साथ ये एक समझौता किया गया है। तो किस क्षेत्र में? तो पर्यावरण, संस्कृति और शिक्षा जैसे विभिन्न क्षेत्रों में ये सहयोग पर हस्ताक्षर किया गया। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न में। देखिए जो छठवां क्वेश्चन है इस प्रकार है कि भारत के दूसरे चंद्र मिशन यानी कि चंद्रयान टू, जो कि भारत का प्रथम मून लैंडिंग मिशन होगा, इस लैंडर को क्या नाम दिया गया? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, विक्रम नाम दिया गया। ये आपको ध्यान रखना है। अब आप सोच रहे हो कि इसका नाम विक्रम क्यों पड़ा है। देखिए विक्रम इसलिए पड़ा कि ये इसरो के प्रथम जो अध्यक्ष थे विक्रम साराभाई, ठीक है, उनके जो निन्यानवे जन्म दिवस के अवसर पर भारत का जो प्रथम मून लैंडिंग जो मिशन होगा उसका ये नाम दिया गया, लैंडर का नाम विक्रम। ठीक है, अब बात करते हैं कि चंद्रयान फर्स्ट, ये तो चंद्रयान टू हो गया, तो चंद्रयान फर्स्ट का जो प्रक्षेपण हुआ था वो कब हुआ था?
तो बाईस अक्टूबर दो हज़ार आठ को ये प्रक्षेपण किया गया था। ठीक है, अब बात करते हैं इसरो के बारे में। तो इसरो की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? तो पंद्रह August उन्नीस सौ उनहत्तर को, यानी कि पंद्रह August उन्नीस सौ उनहत्तर को इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? तो के सिवान इसके वर्तमान में अध्यक्ष है। और के सिवान इन्होंने कहा कि नवंबर दो हज़ार अट्ठारह से पहले चंद्रयान टू का प्रक्षेपण कभी भी किया जा सकता है। तो ये ध्यान रखना है आपको, यहाँ से इतनी चीज़ है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न में। और देखिए सातवां क्वेश्चन इस प्रकार है कि सातवां प्रश्न इस प्रकार है कि वैश्विक भुखमरी सूचकांक दो हज़ार अट्ठारह, ठीक है, वैश्विक भुखमरी सूचकांक दो हज़ार अट्ठारह में भारत की रैंकिंग कितनी है? तो देखिए भारत की जो रैंकिंग इसमें मिली है तो एक सौ तीनवां रैंक भारत को मिला है। ठीक है, और कुल इसमें रिपोर्ट में यानी कि जो रिपोर्ट जा, रिपोर्ट जारी हुआ विश्व भुखमरी सूचकांक दो हज़ार अट्ठारह, ये रिपोर्ट में कुल कितने देशों को शामिल किया गया था? तो एक सौ उन्नीस देशों को शामिल किया गया था, जिसमें से भारत को एक सौ तीनवां स्थान मिला है। और ये जो जी एच आई यानी कि ग्लोबल हंगरी जो इंडेक्स रिपोर्ट है, यह हर वर्ष अक्टूबर में जारी होती है, ये ध्यान रखना है आपको, हर वर्ष अक्टूबर में जारी होती है। अब देखिए ये दो हज़ार अट्ठारह की रैंकिंग थी, यानी कि एक सौ तीन रैंक। दो हज़ार सत्रह में बात करें तो दो हज़ार सत्रह में जो भारत की रैंकिंग थी वो सौ थी। ठीक है, दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार अट्ठारह में जो कि भारत की दो हज़ार चौदह में रैंकिंग थी पचपन, और अभी हो गई है दो हज़ार अट्ठारह में एक सौ तीन, यानी कि लगातार भुखमरी बढ़ती जा रही है। ठीक है, यहाँ तक आपको ध्यान रखना है। और देखिए जानने की एक और चीज़ आपको जरूर अच्छी बात जानना है कि देखिए पाकिस्तान की जो इसमें रैंकिंग है वो एक सौ छः है, ये आपको ध्यान रखना है। बाकी जो पड़ोसी देश हैं हमारे जैसे नेपाल, भूटान, म्यांमार, इन सब का भारत से कम है, एक सौ तीन से कम है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न में। देखिए अगला जो प्रश्न है इस प्रकार है कि भारत तीन वर्षों के लिए संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद का सदस्य चुना गया है, तो इस परिषद की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी, ये हमें बताना है। ठीक है, तो देखिए जो संयुक्त राष्ट्र का मानवाधिकार जो परिषद था इसकी स्थापना हुई थी पंद्रह मार्च दो हज़ार छह, ऑप्शन सी इसका राइट होगा, पंद्रह मार्च दो हज़ार छह को, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए बात करते हैं कि भारत जब तीन वर्षों के लिए इसमें चुना गया है तो इसका कार्यकाल कब से स्टार्ट होगा? तो एक जनवरी से स्टार्ट होगा, एक जनवरी उन सॉरी दो हज़ार उन्नीस से स्टार्ट होगा। ठीक है, एक जनवरी से इसका तीन साल जोड़ा जाएगा। देखिए भारत जो था इसमें पहले से यानी कि दो हज़ार ग्यारह से लेकर दो हज़ार चौदह तक इसमें सदस्य था और फिर दो हज़ार चौदह से दो हज़ार सत्रह तक इसमें सदस्य था। तो अब देखिए दो हज़ार अट्ठारह में भी इसकी घोषणा हुई कि एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस से ये तीन साल के लिए भी सदस्य रहेगा। तो यहाँ तक आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो चलिए अब देखते हैं आज के क्यूज के प्रश्न को। तो देखिए क्यूज का जो प्रश्न मैं आपके लिए लेकर आया हूँ इस प्रकार की चीन की संसद द्वारा अट्ठारह मार्च दो हज़ार अट्ठारह को दूसरे कार्यकाल के लिए देश का प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है, यानी कि अभी जो वर्तमान में चीन के प्रधानमंत्री वो कौन है, ये भी आप बता सकते हैं। तो इसका देखिए राइट आंसर आपको जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। तो I hope कि आपको इसको राइट आंसर पता होगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए सब्सक्राइब, बगल में नोटिफिकेशन बेल को ध्यान से ऑन रखिएगा ताकि आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, keep watching, keep learning.